हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Radha Agrawal और अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करती हूं। आज के अपने इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं क्लास फिफ्थ की English की बुक New Images के Chapter 14 the Pied Piper of Hamelin का Hindi explanation. यहाँ पर हम पहले इसके टॉपिक की बात कर लेते हैं। तो पाइड का मीनिंग होता है विचित्र, एक अजीब तरह का। तो विचित्र पाइपर मीन्स पाइप यहाँ पर कहा गया है फ्लूट के लिए। uh, ये जिस जगह की कहानी है वहाँ पर बांसुरी न होके कोई और तरह का ऐसा लंबा सा पाइप जैसा, जैसा कि आप यहाँ पर फोटो में देख पा रहे हैं, इस टाइप का एक इंस्ट्रूमेंट होता था जिसे पाइप कहा जाता था। तो वो भी फ्लूट की तरह ही बजता था, लेकिन उसका जस्ट शेप थोड़ा सा अलग होता था जिसे पाइप कहा जाता था। तो इसीलिए यहाँ पर हम पाइपर का मीनिंग लगा सकते हैं कि मुरली वाला या बांसुरी बजाने वाला। तो एक विचित्र बांसुरी वाला हैमलिन का, हैमलिन एक जगह का नाम है, एक टाउन का नाम है। तो उस बांसुरी वाले की ये पूरी कहानी है। तो आइए इसके ऑथर के बारे में जानकारी ले लेते हैं। robert browning हमारी इस कहानी के लेखक हैं। एक्चुअली ये एक पोएम है जो robert browning जी ने लिखी थी, robert browning जी ने, सॉरी, लेकिन इसके ऊपर बाद में बहुत सारी शॉर्ट स्टोरीज़ भी लिखी गई और काफ़ी सारी इस पर काफ़ी इसके ऊपर नाटक भी लिखे गए और इस कहानी के हिसाब से नाटक। तो ये जो बेसिक रूप से जो लिखी गई थी वो ये कविता थी और इसके लेखक थे robert browning, जिनका जन्म 1812 में हुआ था और अठारह सौ नवासी में जिनका देहावसान हुआ था। So Robert Browning was an English poet and a playwright. He was born in Camberwell, England. Camberwell England में वो पैदा हुए थे और वो एक अंग्रेज़ी के लेखक थे, कवि थे और नाटककार थे। नाटक भी वो लिखा करते थे। He was mostly taught by his father, who had a collection of around 6,000 volumes at home. Mostly means ज़्यादातर जो उनकी पढ़ाई हुई थी वो उनके पिता ने ही उनको पढ़ाया था और उनके पास 6000 वॉल्यूम्स, वॉल्यूम्स का मतलब होता है अलग-अलग संस्करण होना किसी चीज़ की, जैसे किसी म्यूज़िक का सेट के या फिर किसी सीडी के या किसी किताब के। यहाँ पर उस ज़माने में किताबें ही हुआ करती थी, तो उनके पास अलग-अलग 6000 किताबें थीं, अलग-अलग संस्करण थे। तो उनके पिता ने उन्हें ज़्यादातर पढ़ाई उनकी उनके पिता ने ही करवाई थी। His mother was a pianist and the influence of music can be seen in his poem. इनकी जो माता जी थी वो एक पियानो वादक थी और आ, आ, संगीत का जो प्रभाव है वो उनकी कविताओं में देखा जा सकता है। Browning always wanted to be a poet and his parents were very supportive of this. Browning जो है वो सदा से ही एक कवि बनना चाहते थे और उनके माता पिता भी इसमें उनका हमेशा साथ दिया करते थे, उन्होंने हमेशा उन्हें सपोर्ट किया था। They helped him financially in publishing his books. उन्होंने फाइनेंशियली मीन्स पैसों के हिसाब से भी उनकी काफ़ी मदद की थी, आर्थिक रूप से भी उनकी बुक्स को छपवाने के लिए। He gained popularity when his twelve volume book the Ring and the Book was published in 1868 और 69। 68 69 में उनकी जो बुक एक छपी थी रिंग एंड द ब्लॉक, उस रिंग एंड द बुक उस बुक का नाम था। उसके बाद उन्हें विशेष प्रसिद्धि मिली थी। ये उनकी बारहवीं किताब थी।
However, it is a children's poem, The Pied Piper of Hamelin, for which Robert Browning is still remembered. हालांकि ये एक बच्चों के लिए लिखी गई कविता है जिसका शीर्षक है the Pied Piper of Hamelin, जिसके लिए कि robert browning को आज भी याद किया जाता है। The Pied Piper of Hamelin is a poem which has been frequently adapted into plays and short stories. ये एक ऐसी कविता है जिससे फ्रीक्वेंटली मतलब हमेशा ही बार बार ही जिसके जिसे अडॉप्ट किया गया, जिसे लिया गया नाटकों में और लघु कथाओं में इसका प्रयोग किया गया। It was published in 1842, 1842 में ये जो कविता है वो छपी थी। The story of the Pied Piper was very popular in Browning's home. Browning के घर में Pied Piper की जो कहानी है ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थी, बहुत ही लोकप्रिय थी। It is believed that the events recorded in the Pied Piper of Hamelin are true as they really took place in 1284 in the town of Hamelin, Germany. ऐसा माना जाता है कि ये जो Pied Piper की कहानी है ये एक्चुअली जो इसमें इवेंट्स रिकॉर्ड किए गए यानी इसमें जो घटनाएं लिखी गई हैं वो सारी सच्ची घटनाएं हैं और ये सब हुई थी बारह सौ चौरासी में हैमलिन नाम के एक टाउन में सच में हुई थी, ऐसा माना जाता है। जर्मनी में ये एक जगह है Hamelin. The poem teaches a moral. ये कविता जो है वो हमें एक मॉरल भी सिखाती है, एक नैतिक ज्ञान भी देती है। The Pied Piper of Hamelin is a children's classic that has survived more than a century. Pied Piper of Hamelin जो है वो बच्चों की एक क्लासिक मतलब उच्च कोटि की एक रचना है जो कि एक दशक तक लगभग जिंदा है आज भी, यानी कि जिसे जो प्रासंगिक है आज भी, जिसमें लोग इंटरेस्ट लेते हैं। तो आइए हम Chapter पढ़ना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ये जो हमारा Chapter है ये पोएम की तरह भी नहीं है और स्टोरी की तरह भी नहीं है, यहाँ पर इसे एक ड्रामा की तरह दिखाया गया है। जैसा कि स्कूल्स में या कॉलेजेस में या रियल लाइफ में जो नाटक होते हैं मंच के ऊपर, स्टेज के ऊपर जो ड्रामा होते हैं, उस हिसाब से इसको लिखा गया है। तो इसीलिए सबसे पहले ड्रामाटाइज पर्सोना मीन्स यहाँ पर नाटक के पात्र दिए हुए हैं कि जब ये नाटक स्टेज पे खेला जा रहा था तो उसमें कौन-कौन से पात्र थे। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से पात्र थे। फर्स्ट है Pied Piper, a gangly and bizarre youth with a flute. So Pied Piper तो आप जानते ही हैं, एक विचित्र सा मुरली वाला। गैंगली बोलते हैं एक लंबा सा और जो थोड़ा सा ऑड सा लगता है, जैसे कि अगर हम इसके गहरे मीनिंग में जाएं तो जो एक टीनेजर होता है जो जस्ट बड़ा हो रहा होता है तो एकदम से कैसे वो लंबा सा दुबला सा दिखता है ना, जैसे उसके हाथ पैरों में बराबर सामंजस्य नहीं हो, कुछ अलग सा एक दिखने लगता है वो, तो उसे हम बोलते हैं गैंगली। तो वो भी ऐसा ही एक टीनेजर सा था और थोड़ा अजीब था, एकदम लंबा सा पतला सा, और बिजारे मीन्स कुछ अजीब सा ही दिखता था वो।
यूथ मीन्स यंग बॉय एक बांसुरी के साथ। तो एक पहला पात्र जो सबसे इम्पोर्टेंट पात्र है वो है एक विचित्र बांसुरी वाला, जिसके लिए अगर हम ड्रामा ये करते हैं स्टेज पे तो हमें एक लंबा सा पतला सा कोई टीनेजर बॉय लेना पड़ेगा। Second, the mayor of Hamelin. Hamelin का मेयर, मेयर आप जानते हैं ना, जैसे हमारे शहरों में नगर परिषद होती है, वहाँ के चेयरमैन वगैरह होते हैं, तो या बड़े शहरों में नगर निगम होता है तो वहाँ का जो मेयर होता है, तो हैमलिन का मेयर एक पात्र ये है। दूसरा है रेट्स ऑफ हैमलिन, हैमलिन के चूहे। इसके लिए काफ़ी सारे बच्चे जो कि चूहे की तरह ड्रेस्ड अप हों, उन्हें चूहे आ, हमें बनाना पड़ेगा। Then the children of Hamelin, कुछ बच्चे हैमलिन के। जूलियस सीजर रैट, एक अलग सा एक और रैट जो जिसकी बाद में एक भूमिका आएगी, जूलियस सीजर रैट, एक छोटा सा रैट। The lame child, एक लंगड़ा बच्चा। The council and townsfolk of Hamelin, council means जो मेंबर्स होते हैं, जो नगर निगम है वहाँ का, उनका वो उस उसके मेंबर, कुछ मेंबर्स, और टाउन्स फोक मीन्स वहाँ के रहने वाले लोग, शहर वाले लोग। टाउन्स फोक मीन्स उस टाउन में रहने वाले लोग। तो हैमलिन की काउंसिल के मेंबर और वहाँ पर रहने वाले कुछ लोग, इन पात्रों की ज़रूरत होगी। एक्ट वन और सीन वन, इसमें लगभग तीन एक्ट दिए हुए हैं टोटल। जी हाँ, तीन एक्ट हैं और एक एक एक्ट के अलग अलग सीन्स हैं। तो जैसे सबसे पहले पहला एक्ट हो रहा है तो पर्दे हटते हैं और सबसे पहला सीन क्या दिखाई देता है, उस हिसाब से पहला सीन दिया हुआ है। आइए हम आगे पढ़ते हैं। Scene one is the stage is completely dark with the exception of a spotlight at the corner of the stage. जैसे ही पर्दे खुलते हैं तो क्या देखते हैं कि पूरा स्टेज पूरी तरह से डार्क है, एकदम अंधेरा है वहाँ पर। और एक्सेप्शन मीन्स अपवाद, यानी पूरे अंधेरे से उलट जो एक चीज़ है वो स्पॉटलाइट। स्पॉटलाइट आप समझते हैं ना, जैसे ऊपर से जो लाइट पड़ती है, कई बार हम फिल्मों वगैरह में देखते हैं ना कि पूरे अंधेरे में एक गोल सी गोल सा उजाला कहीं पर पड़ता रहता है और वहाँ पे जो पर्सन होता है वो बोलता है, या कोई स्पेशल चीज़ होती है जिस पे लाइट डाली हुई होती है, उसको बोलते हैं स्पॉटलाइट। तो पूरे स्टेज पे अंधेरा है लेकिन एक कॉर्नर में स्टेज के वो स्पॉटलाइट जा रही है। द नरेटर, नरेटर मीन्स एक एक ये भी एक पात्र है जो कि कहानी कहता है, है ना, जो थोड़ा बीच बीच में कहानी कहता है, उसके बाद हम सीन देखते हैं। नरेटर मीन्स कहानी कहने वाला। Dressed as a peasant steps into the spotlight and begins narrating Hamelin's rat problem from 500 years ago. तो नरेटर जो है वो एक पीजेंट की ड्रेस में है, एक किसान की तरह ड्रेस्ड अप हुआ हुआ है, वो एक किसान की तरह रेडी है और वो स्पॉटलाइट के अंदर स्टेप करते हैं, यानी कदम रखते हैं। पूरा अंधेरा स्टेज पे, स्पॉटलाइट एक कॉर्नर में, और तभी नरेटर उस स्पॉटलाइट में कदम रखते हैं और वो हैमलिन के जो चूहों की कहानी है 500 साल पहले की, वहाँ की चूहों की समस्या की एक जो कहानी है वो नरेट करना यानी स्टोरी कहना स्टार्ट करते हैं नरेटर। अब यहाँ पर नरेटर इस तरह से लिखने का मतलब है कि नरेटर क्या कहता है। तो नरेटर कहता है the town of Hamelin is a beautiful place. सोचिए आप अपने दिमाग में एक पिक्चर बनाइए कि स्टेज है, वहाँ पर सामने ड्रामा चल रहा है, पूरा अंधेरा था, फिर स्पॉटलाइट है, वहाँ पे नरेटर एंटर करते हैं और वो कहना शुरू करते हैं। तो स्टेज पे नरेटर क्या बोल रहे हैं?
The town of Hamelin is a beautiful place. The river Weser kisses the town in the south. It is filled with beautiful spots and the towns, townsfolk are, are always happy. Narrator ये बोल रहे हैं कि जो हैमलिन जो टाउन है वो बहुत ही खूबसूरत जगह है। रिवर वेसर जो है उसको टाउन को साउथ में किस करती है, यानी उसके साउथ में वेसर नाम की जो नदी है वो बहती है। ये पूरी जो जगह है ये ब्यूटीफुल जगहों से भरी हुई है और जो वहाँ के टाउन्स फोक है, जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं, वो हमेशा बहुत ही खुश रहते हैं। But Hamelin wasn't always a nice place, लेकिन हैमलिन हमेशा से एक अच्छी जगह नहीं थी। 500 years ago the town was plagued with rats. Now plagued का मतलब है कि बहुत ही त्रस्त होना, परेशान होना। तो 500 साल पहले जो है ये जो पूरा कस्बा था ये चूहों की समस्या से बुरी तरह से त्रस्त था। The spotlight on the narrator dims down as the narrator delivers his next set of line. इतनी बात नरेटर ने कही तब तक स्पॉटलाइट पूरी तरह से उनके ऊपर चमक रही थी और जब वो इससे अगली लाइन कहने लगते हैं तो स्पॉटलाइट जो है थोड़ी सी डिम हो जाती है, थोड़ी कम हो जाती है उनके ऊपर, हल्की सी जलने लगती है, बहुत तेज़ नहीं जलती है। कब? जब वो अपनी अगली लाइन कहने लगते हैं। अगली लाइन क्या कहते हैं वो? सॉरी वो अब बोलेंगे, लेकिन जब वो और उसी समय meanwhile at the same time, और उसी समय जब लाइट डिम होती है तो उसी समय एट the same time, उसी समय क्या होता है, we see the lights at the centre stage coming to life. उधर से नरेटर के ऊपर पड़ने वाली स्पॉटलाइट कम हो रही है और इधर से स्टेज के सेंटर के अंदर जो है light come coming to the life means एक लाइट जीवंत हो रही है, एक लाइट वहाँ पर जलने लगी है धीरे धीरे और पूरे फ्लैश में आ जाती है। Standing at the centre of the stage are four to five children dressed as rats. They are shoving each other and being rowdy. तो सेंटर uh, स्टेज पे जहाँ लाइट uh, अब पड़ने लगी है वहाँ पर कौन है? चार पांच बच्चे हैं जो कि रेट्स की तरह तैयार हुए हुए हैं, यानी स्टेज पे अब चार पांच चूहे हैं, वो लोग एक दूसरे को धकेल रहे हैं, धक्का मुक्की कर रहे हैं और बहुत ही राउडी हो रहे हैं। मीन्स राउंडी, राउडी मीन्स कहते हैं दंगई, दंगा करने वाला या उपद्रवी। तो वो वहाँ पर बहुत ही राउडी हो रहे हैं, उपद्रव मचा रहे हैं और एक दूसरे को धक्का मुक्की कर रहे हैं। नरेटर अपनी अगली लाइन क्या बोलते हैं? रेट्स। ओके, वो क्या बोलते हैं? Rats. Now all the lights have come on. अब सारी लाइटें जल जाती हैं, ठीक है। On stage we see children dressed as the townsfolk. सारी लाइटें जलती हैं तो हम क्या देखते हैं, बीच में तो वो चूहे रेड थे, चूहे बच्चे जो तैयार हुए हुए वो हैं। उसके अलावा हम देखते हैं कि बच्चे जो हैं वो कैसे ड्रेस्ड अप है, जैसे वहाँ के नॉर्मल शहर वाले वहाँ पे घूम रहे हैं। A man walks his dog, एक मैन जो है अपने कुत्ते को घुमा रहा है। A cook with a ladle who is checking on his soup, एक कुक अपनी कड़छी के साथ, जो चम्मच होती है बड़ी वाली जिससे हम सब्जी परोसते हैं उसे लैडल बोलते हैं। स्पून जो है वो खाने वाली चम्मच होती है और लैडल थोड़ी बड़ी चम्मच। तो एक कुक यानी खाना बनाने वाला है जो कि अपने सूप को चेक कर रहा है, टेस्ट कर रहा है उसमें कड़ची में लेके लैडल से। And also group of women talking, और औरतों का एक ग्रुप है जो कि बातें कर रहा है। We also see a vat with cheese and a couple of barrels. Vat means होता है बहुत बड़े बड़े ऐसे टब जैसे बर्तन जिनके अंदर की चीज़ भरा हुआ है। And couple of barrels as props on stage. अब बैरल्स का मतलब होता है एक ड्रम होता है ना जिसके अंदर ऑयल वगैरह भरा जाता है, तो वो ड्रम, उसको बैरल्स बोलते हैं एज प्रॉप्स। प्रॉप्स यहाँ पर नीचे भी देखिए मीनिंग दे रखा है, जो प्ले के दौरान या डांसिंग के दौरान जब आप मंच पे कोई परफॉर्मेंस दे रहे हैं उस समय आप अगर कोई चीज़ यूज़ करते हैं तो उन्हें हम प्रॉप्स कहते हैं। तो बैरल्स जो है वहाँ पर प्रॉप्स की तरह स्टेज पे रखे थे। कपल ऑफ मीन्स दो बैरल पड़े थे। तो इस तरह से एक नॉर्मल सा एक जो गांव का या शहर का जो एक सीन होता है कि औरतें बातें कर रही है और बच्चे वहाँ पे एक जना कुत्ता घुमा रहा है और एक जना अपना खाना टेस्ट कर रहा है, तो एक नॉर्मल सा सीन वहाँ पर क्रिएट किया गया है। In this scene the rats go around terrorising the townsfolk. अब क्या होता है, पहले तो ये लोग हैं और उसके बाद वो रैट्स जो हैं वो चारों तरफ घूमते हैं। गो अराउंड, वो चारों तरफ कैसे घूम रहे हैं, टेरराइजिंग मतलब डराते हुए, शहर वालों को डराते हुए घूम रहे हैं। They are fighting the dogs, kicking the cat and licking the cook spoon. कितने मतलब आप देखिए कि दुस्साहसी है वो चूहे जो कुत्तों से लड़ रहे हैं, बिल्लियों को किक कर रहे हैं, लात मार रहे हैं उनको, और जो कुक है उसकी स्पून से वो लिक कर रहे हैं, चाट रहे हैं। इतने दुस्साहसी, उनको ना तो इंसानों का डर है ना कुत्ते बिल्लियों का डर है। तो कुत्तों को से लड़ रहे हैं, बिल्लियों को किक कर रहे हैं, और जो कुक है उसकी चम्मच से खुद ही उनका जो सूप है वो चाट रहे हैं। The townsfolk are screaming in terror, और जो शहर के लोग हैं वो डर के मारे, आतंक के मारे चिल्ला रहे हैं। अब नरेटर फिर से अपनी बात कहते हैं। Narrator, they fought the dogs and killed the cats. वो कुत्तों से लड़ रहे हैं और बिल्लियों को उन्होंने मार डाला है। किन्होंने? रेट्स ने। They ate the cheese out of the vats and licked the soup from the cook's own ladles. उन्होंने उस चीज़ को खा लिया है, जो चीज़ चीज़ वैट्स के अंदर, जो बड़े बड़े टब्स के अंदर जो चीज़ था उसको उन्होंने खा लिया है और कुक की लैडल से वो सूप को चाट रहे हैं। The rats continue their streak of rowdyism. Streak मतलब होता है धारा या लहर, तो वो जो एक आतंक की लहर थी उसे वो कंटिन्यू कर रहे हैं, मतलब आगे भी वो इसी तरह से धमा चौकड़ी कर रहे हैं। They are seen disrupting a conversation that a few women are having. और उन्हें देखा जा रहा है वो क्या कर रहे हैं, अब जो कन्वर्सेशन चल रही है उसको उन्होंने डिसरप्ट कर दिया, भंग कर दिया है। वो जो लेडीज़ बातें कर रही थी उनकी बातचीत को पूरी तरह से उन्होंने भंग कर दिया है। कैसे कर दिया है?
नरेटर कह रहे हैं कि they split open the kegs of salted sprats made nest inside women's Sunday hats. वो जो केग्स हैं, एक केग्स होता है, डब्बे होते हैं एक तरह के, जिनमें सॉल्टेड स्प्रेड्स, स्प्रेड्स एक तरह का सी फूड होता है, कोई फिश या इस टाइप का सी फूड होता है, तो वहाँ के लोग सी फूड खाते होंगे। तो उन्होंने क्या करा चूहों ने कि उन्हें तोड़कर खोल लिया है डब्बों को। स्प्लिट ओपन करना यानी तोड़कर खोल देना, उन डब्बों को खोल लिया है और उसमें से जो सॉल्टेड स्प्रेड्स के जो डब्बे थे उनको खोल लिया है। और उन्होंने अपने घर कहाँ बनाए हैं, जो औरतों की जो संडे हैट्स मीन्स वो जो टोपियाँ पहनती हैं संडे को, उन हैट्स के अंदर उन्होंने अपने घर बना लिए हैं। अब पहली वुमेन कह रही है इजंट द वेदर लवली, मौसम अच्छा हो रहा है ना। तो तभी रैट एकदम से उछलता उनके बीच में और स्क्वीक, स्क्वीक बोलते हैं जो चूहे की आवाज़ होती है ना, चू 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 करके, तो वो एकदम से आवाज़ करता है। फिर दूसरी औरत बोलती है I love your new hat. दूसरी लेडी ने क्या बोला, मुझे तुम्हारी नई हैट बहुत अच्छी लग रही है। फिर से रैट वो उसको हैट को चबाने की कोशिश करता है और ई ऐसी आवाज़ आती कि वो ओ करके ऐसे जोर लगा के अपने दांतों से और उसकी हैट को चबा रहा है। उसमें घर तो बना ही लिया है और उसको चबा भी रहा है। तो देखिए कितना बड़ा, कितनी परेशानी है इंसानों से लेके जानवर तक, सब उन रेट्स से जो है बड़े दुखी हैं। अब इसी एक्ट का सीन नंबर टू चल रहा है, उसके अंदर थोड़ा सा अलग है। इसमें क्या दिखता है स्टेज पे, मतलब एक सीन के बाद पर्दे बंद हो जाते हैं और फिर जब नेक्स्ट पर्दे खुलते हैं तो क्या दिखता है, we see the obese. Obese means थोड़ा सा मोटा सा, ओबेसिटी मतलब मोटा बना, ओवर तो मोटा सा, थोड़ा सा नहीं अच्छा खासा मोटा mayor and council members seated around a table. और जो काउंसिल के मेंबर है वहाँ के, जो नगर निगम के जो सदस्य हैं, वो सारे एक टेबल के चारों तरफ बैठे हुए हैं। They are alarmed by the sight of the townsfolk bursting into their room. वो लोग बड़े ही चिंतित हैं, किसको देखकर, साइट ऑफ मीन्स नज़र में होना, तो किसको देखकर वो बड़े चिंतित हैं कि वो जो बर्स्टिंग मीन्स घुस रहे हैं उनके कमरे में बहुत ज़्यादा नंबर में, बहुत ज़्यादा संख्या में। तो जो शहर के वासी हैं वो उनके कमरे में बहुत ज़्यादा गुस्से में और बहुत एक साथ बहुत सारे लोग इकट्ठे होके उनके रूम में आ रहे हैं, उन्हें देखकर वो बड़े चिंतित हैं। The townsfolk are standing around the table, they look agitated and are yelling in protest. जो टाउन्सफोक हैं वो पूरी टेबल के चारों तरफ खड़े हुए हैं, वो लोग एजिटेटेड मीन्स बड़े ही चिंतित दिखाई दे रहे हैं, बड़े व्यथित, बड़े परेशान दिखाई दे रहे हैं और वो चिल्ला रहे हैं विरोध में, उनका विरोध कर रहे हैं कि ऑब्वियसली ना जब रेड्स ने इतना आतंक मचा रखा है तो गवर्नमेंट से कहेंगे ना लोग, तो जाके वो अपने काउंसिल मेंबर्स को उनको चिल्ला रहे हैं और उनको विरोध कर रहे हैं। अब वो क्या चिल्लाते हैं और क्या बोलते हैं देखिए।
मैन वन, पहला आदमी क्या बोल रहा है उन शहर के लोग जो आए हुए हैं उसमें से, waving his fist in anger, गुस्से में अपनी मुट्ठियों को लहराते हुए वो बोल रहा है, it's clear that our mayor is a fool. ये बात साफ हो चुकी है कि हमारा मेयर जो है वो बिल्कुल मूर्ख है। एक औरत बोल रही है रोलिंग हर आइज, अपनी आंखें ऐसे ऐसे घुमाते हुए कि our corporation is no better, हमारी जो ये कॉरपोरेशन है, जो नगर निगम है, वो बिल्कुल बेकार है। नो बेटर मतलब अच्छा नहीं है, बेहतर नहीं है, मतलब बेकार है। तो दूसरा आदमी बोलता है grinding his teeth in anger, गुस्से से अपने से दांत पीसते हुए वो बोलता है, if the mayor and the corporation don't get rid of these rats we are going to get rid of them instead. वो अब बोल रहा है गुस्से में कि अगर हमारा ये मेयर और हमारी ये जो नगर निगम है ये हमें इन चूहों से छुटकारा नहीं दिलाएगी तो अब अब हम लोग इन्हीं से छुटकारा पाने वाले हैं उसकी जगह पे। मीन्स अब अगर ये लोग हमारे लिए कुछ नहीं करेंगे तो हम इन्हें हटा देंगे, अपने मेंबर्स हम इनको नहीं रखेंगे। क्राउड चैंटिंग, पूरी क्राउड जो चैंटिंग मतलब ऐसे एक साथ जो चैंट करते हैं ना, बोलना मतलब, तो वो बोल रहे हैं get rid of the rats, get rid of the rats, get rid of the rats. उसके बाद फिर से पर्दे बंद होते हैं और तीसरा सीन चालू होता है। आइए देखते हैं तीसरे सीन में क्या है। This is a continuation of the previous scene. We see the corporation and the mayor still seated around the table. ये उसी दूसरे सीन का ही कंटिन्यूएशन है, उसी के आगे की चीज़ है। इसमें हम देखते हैं कि कॉरपोरेशन जो मेयर है और जो नगर निगम के सदस्य हैं वो सब उसी टेबल की चारों तरफ बैठे हुए हैं, racking their brains for a solution, thinking very hard, मतलब बहुत गहरा सोचते हुए किसी हल के लिए वो दिमाग लड़ा रहे हैं कि कहीं कोई हल हमें मिल जाए। The angry mob around them has dispersed. Mob means भीड़ और डिस्पर्स्ड मीन्स चले जाना, घट जाना, चले जाना, कम हो जाना, है ना। तो जो गुस्साई हुई भीड़ थी उनके चारों तरफ वो अब जा चुकी है। मेयर ब्रूडिंग, मेयर बहुत गहरा सोचते हुए, we have tried everything, हमने सब कुछ ट्राई कर लिया, सब आ, हमने करके देख लिया। These rats are giving me a headache, अब ये चूहे जो हैं मुझे सर दर्द दे रहे हैं। If only there was a way to get rid of them all at once, अब एक बार में ऐसा कोई उपाय मिल जाए कि एक ही बार में हमें इन सबसे पूरी तरह से छुटकारा मिल जाए। नॉक नॉक नॉक, गेट पे नॉक होता है। मेयर एक्साइटेड, बहुत ही एक्साइट होके, उल्लसित होके वो पूछता है, गॉड ब्लेस अस ऑल, वो कहता है, सॉरी मेयर बोलता है, God bless us all, who do you suppose is outside the door, हे भगवान हमारी रक्षा करे, कौन हो सकता है बाहर, सोचो। Corporation member mildly startled, come in, कुछ चौंकते हुए कॉरपोरेशन का मेंबर भी ऐसे मतलब चौंक क्यों रहे हैं कि यार पता नहीं कौन है, फिर से हमें कहीं कोसने तो नहीं आ गए हमारा विरोध करने लोग, तो वो चौंक रहा और बोलता है कम इन, अंदर आ जाओ। अब ऐसा बोलने के बाद क्या होता है, एंटर the Pied Piper. अब कौन एंटर करता है, वही पाइड पाइपर, और gangly man dressed like a jester. Jester means उस समय में एक प्रोफेशनल जोकर हुआ करता था जिसे जेस्टर बोला जाता था।
तो पाइड पाइपर गैंगली वही लंबा सा दुबला पतला सा एक आदमी आता है जो कि पाइड पाइपर है, हमारी कहानी का हीरो है या पात्र है, मुख्य पात्र है, और वो एक जोकर की तरह उसने ड्रेस पहनी हुई है। अब पाइड पाइपर क्या बोलता है, walking towards the council and mayor, gate पे से उनकी तरफ आगे बढ़ते हुए वो बोलता है, please your honours allow me to be of assistance. Your honours means किसी को आ, आ, मतलब रेस्पेक्ट देते हुए, आदर देते हुए, जो कोई बड़े पद पे जो व्यक्ति होता था, जैसे हम देखते हैं ना कोर्ट में बोला जाता है जज को, तो रेस्पेक्ट देने के लिए जब हम किसी को संबोधित करते थे उस समय पे तो कहा जाता था your honours. तो वो उन सबको बोलता है कि मुझे असिस्टेंस मीन्स सहायता, तो मुझे आप प्लीज़ अपनी सहायता करने दीजिए। I have a magic flute and with it I can lead any creature under the sun. मेरे पास एक जादुई बांसुरी है और इसके साथ मैं किसी को भी लीड कर सकता हूँ, किसी को भी अपने पीछे चला सकता हूँ, किसी भी क्रिएचर को मतलब अपने पीछे चला सकता हूँ under the sun. Under the sun use किया जाता है कि लाइक सब कुछ जो अंडर the सन मतलब क्या हुआ कि जो भी चीज़ पृथ्वी पे है, यानी कि सारे जीव जो भी धरती पे है, ऐसा नहीं कि मैं इसको कंट्रोल कर सकता हूँ और उसको नहीं कर सकता हूँ, but I can control any creature जो कि इस पृथ्वी पर है। Pied Piper proudly striking a pose. Pied Piper जो है वो एक अब एक पोज सा लेते हुए, थोड़ा अपने गर्व के साथ एक पोज लेते हुए वो बोलता है, स्टाइल मार के बोलता है, last June I freed a town from swarms of flying insects. पिछले जून में मैंने एक टाउन को जो फ्लाइंग इंसेक्ट्स, उड़ते हुए कीड़ों का जो झुंड होता है, उससे मुक्त कराया था। Just a week ago I eased Asia from their monstrous bats. और केवल एक हफ्ता पहले मैंने एशिया को चैन या राहत दिलाई थी उनके मॉन्स्ट्रस बैट्स, यानी लंबे चौड़े बड़े बड़े जो राक्षसी जो चमगादड़ थे, उनसे मैंने उनको छुटकारा दिलाया था। I can rid it of all its rats. और मैं इसको भी अपने सारे के सारे इन चूहों से आपके इनको इसको मुक्त करा सकता हूँ, आपके टाउन को भी। All I ask in return is a payment of a thousand guilders. Guilders होता था यूनिट ऑफ मनी, जैसे इंडिया में रुपीस चलता है या कहीं पे डॉलर चलता है, तो उस समय वहाँ पर गिल्डर्स चला करते थे। तो उसने वहाँ की मुद्रा मांगी कि मैं इसके बदले में जो चाहता हूँ वो है केवल एक हज़ार guilders. Mayor exclaiming in astonishment. Mayor जो है वो सरप्राइज, बहुत ही चौंक जाता है और इतना खुश होता है और वो एक्सक्लेमिंग, बहुत चिल्ला के बोलता है, इतनी खुशी होती है उसे, बोलता है one thousand guilders, we will pay you fifty thousand. अरे एक हज़ार क्या, हम तो तुम्हें पचास हज़ार गिल्डर्स देने को तैयार हैं। इसके बाद दूसरा सीन शुरू होता है, एक्ट टू शुरू होता है। ये फर्स्ट एक्ट हुआ कि भाई चूहों से परेशान है और उन्हें उससे छुटकारा चाहिए और वो लोग एक रूम में बैठे हैं और ये सारा। उसके बाद दूसरा एक्ट शुरू होता है जिसका पहला सीन है, जैसे ही पर्दे खुलते हैं हम देखते हैं the Pied Piper now on the street dances and plays his magical tune, the narrator is back on the stage.
Pied Piper जो है वो अब गली में हमें दिखाई दे रहा है, वो डांस कर रहा है, नाच रहा है और अपनी जो जादुई धुन है वो बजा रहा है वो अपनी बांसुरी पे। अब नरेटर जो है, स्टोरी कहने वाला जो है, कथाकार है, वो फिर से स्टेज पर आ जाते हैं। नरेटर कहते हैं, into the street the Pied Piper stepped, with each shrill note his pipe uttered. अब गलियों के अंदर जो है Pied Piper जो है अपना कदम रखता है और उसकी हर तीखी आवाज़ जो है, उसकी हर तीखी धुन जो कि उसके पाइप से निकलती है, it was as if a loud army followed and muttered. ये ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई एक बहुत ही बड़ी सी आर्मी है जो उसका पीछे पीछे चल रही है उसके और बुदबुदाती जा रही है, है ना, बड़बड़ाती हुई एक पूरी आर्मी, पूरी सेना जो है उसके पीछे चलती जा रही है उसकी हर तीखी आवाज़ के साथ। जैसे ही वो धुन बजाता तो ऐसा लगता था पूरी की पूरी कोई सेना निकल के उसके पीछे आ रही है। The Pied Piper plays his pipe, he dances, hops and skips. Pied Piper जो है अपनी पाइप बजा रहा था और वो डांस कर रहा था, उछल कूद कर रहा था। Behind him we see an army of children dressed as rats. उसके पीछे हम एक बच्चों की पूरी आर्मी सेना देख सकते थे जो कि चूहों की तरह ड्रेस जिन्होंने पहन रखी थी। They dance and skip and follow behind him. वो चूहे भी क्या कर रहे हैं, नाच रहे हैं, कूद रहे हैं और उसके पीछे पीछे उसका पीछा करते हुए चल रहे हैं। We see rats of different sizes and heights, each performing a small solo move as they are called by the narrator. हम वहाँ पर अलग अलग साइज़ के चूहे देख सकते हैं, अलग अलग साइज़ और अलग अलग ऊंचाई के चूहे देख सकते हैं जो कि अपना एक छोटा सा सोलो मूव कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि मतलब हमें उन्हें डांस, ऐसे नहीं है कि सब एक जैसे स्टेप कर रहे हैं या कोई डांस कर रहे हैं, बस वो एक उन्हें नरेटर ने बुलाया है, है ना, कॉल्ड बाय the narrator, कि उन्हें किसी ने बुलाया है और इसलिए वो उसके कॉल पे बस चले जा रहे हैं और हल्का सा वो उस धुन के ऊपर थोड़ा सा मस्ती कर रहे हैं, नाच रहे हैं, कूद रहे हैं। Narrator, the muttering grew to a grumbling. जो उनकी बुदबुदाहट थी वो भुनभुनाहट में बदल गई, यानी अब वो थोड़ा स्पीड उनकी और वो जो कूदने की थी वो सब बढ़ गई थी। And the grumbling grew to a rumbling, और ग्रम्बलिंग जो थी उनकी कूदफान थी वो गर्जना में बदल गई थी। अब उनकी जो भुनभुनाहट थी वो गर्जना में बदल गई, मतलब उनकी आवाज़ और उनकी स्पीड बढ़ती ही जा रही थी। From the houses the rats came tumbling. घरों से चूहे लड़खड़ाते हुए बाहर आ रहे थे। Great rats, small rats, lean rats, brawny rats, old rats, young rats, fathers, mothers, the uncle rats. कैसे कैसे चूहे थे? बड़े चूहे थे, छोटे चूहे थे, लीन रेट्स यानी दुबले चूहे थे, ब्राउनी यानी मोटे चूहे थे, बूढ़े चूहे थे, जवान चूहे थे, मम्मी चूहा, पापा चूहा और अंकल चूहा भी था। More rats join and follow the Pied Piper.
अब और भी चूहों ने उन्हें उससे ज्वाइन करते जा रहे थे और Pied Piper के पीछे पीछे जाते जा रहे थे। They are being led to a river, उन्हें एक नदी की तरफ ले जाया जा रहा था। The rats dance into the river, stick their tongues out and drown. अब जो चूहे थे वो चलते जा रहे थे, चलते और चलते चलते नदी आ गई, उन्हें पता ही नहीं चला और वो नदी के अंदर डांस कर रहे हैं और अचानक से जैसे ही वो गिरते हैं उनकी जीभ बाहर आ जाती है। जीभ क्यों बाहर आ जाती है? मतलब वो चौंक जाते हैं, एकदम से उन्हें लगता है कि अरे हम कहाँ आ गए, उनकी आंखें खुल जाती, जीभ बाहर आ जाती है और फिर वो डूब जाते हैं। Narrator, from street to street they joined, step by step they followed dancing until they danced into the river, plunged and perished. गली से गली वो ज्वाइन करते जाते हैं एक एक करके सभी गलियों से, और स्टेप बाय स्टेप एक एक कदम करके वो नाचते हुए उसको फॉलो करते हैं Pied Piper को। वो तब तक ऐसा करते हैं जब तक कि वो नदी के अंदर डांस नहीं करते, उसके बाद प्लंज्ड यानी गोता लगा देते हैं वो नदी के अंदर, और पेरिश्ड यानी मारे जाते हैं। तो वो सारे चूहे सारी गलियों से निकल निकल के Pied Piper के पीछे आते हैं, पीछे चलते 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 डांस करते करते वो नदी में गिर जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता। और वहाँ पे उनको पत-, जब तक जैसे गिरते हैं तो उन्हें होश आता है, लेकिन तब तक तो वो गोता लगा चुके होते हैं और फिर फाइनली मारे जाते हैं। There was but one rat who survived that day, a rat as short as Julius Caesar that swam across the swam across and lived to tell the tale. लेकिन वहाँ पर एक चूहा था जिसने जो कि उस दिन सरवाइव कर चुका था, यानी कि जीवित बच गया था। एक ऐसा चूहा जो इतना छोटा था जितना कि जूलियस सीजर रैट था, छोटा सा चूहा था, और जो कि उस रिवर, जो स्वैम अक्रॉस, जो कि उस तैर कर उस नदी के उधर निकल गया था, और वो ये कहानी बताने के लिए जीवित रहा था। Light falls on the anxious rat who is the sole survivor. अब लाइटें जो है उस एंक्शियस रैट यानी कि उस चूहे के ऊपर पड़ती है, और जो सोल मतलब अकेला जो सर्वाइवर था, जो अकेला बचने वाला था, उस चूहे के ऊपर सारी लाइटें स्टेज पे आ जाती हैं। और वो जो जूलियस सीजर रैट है वो क्या बोलता है, ट्रेम्बलिंग, वो कांपते हुए बोलता है, when I heard a shrill note from a pipe, मैंने जब वो एक तीखी सी ट्यून सुनी एक पाइप की, I dropped the apple I set my eyes on, मैंने अपनी आंखें एक एप्पल पे गड़ा रखी थी और मैंने उसको छोड़ दिया, मेरे हाथों से वो छूट गया। I moved from the pickle tub, मैं अचार के टब में से बाहर निकला। I left ajar a cupboard, ajar means अधखुला छोड़ देना, तो मैंने उस कबर्ड, एक कबर्ड को जो है अधखुला छोड़ दिया। And followed the sweet sound of the pipe, और उस पाइप की मैं मधुर सी ध्वनि का पीछा करने लगा। ये बता रहा है, इससे हमें पता चल रहा है कि उन चूहों के साथ हुआ क्या एक्चुअली। जैसे ही उन्होंने उस Pied Piper के पाइप की जो मधुर ध्वनि सुनी और उन्हें होश ही नहीं रहा, जो वो खा रहे थे पी रहे थे जहाँ थे उसको छोड़ छाड़ के और वो सब भागते हुए उस पाइड पाइप के पीछे आ गए। It said O rats rejoice, मतलब ऐसा लग रहा था कि वो जो Pied Piper की फ्लूट है वो क्या बोल रही थी। It said, उसने ये कहा, ओ रैट्स रिजॉइस।
The world is yours, so munch on, crunch on, take your breakfast, supper, dinner and luncheon. The next thing I knew I was drowning in the river. उसे ऐसा लगा कि भाई इस टाइप की आवाज़ आ रही है कि रीजॉइस, आओ और आराम से मस्ती करो, है ना, अपना एंटरटेनमेंट करो, ये संसार पूरा तुम्हारा है। तो इसलिए मंच ऑन का मतलब होता है खाओ, क्रंच ऑन भी खाओ, तो आराम से खाओ पियो, अपना लंच लो, अपना डिनर लो, अपना खाना लो और अपना लंच भी लो। और दूसरी चीज़ जो मुझे पता है वो ये है कि मैं नदी के अंदर डूब रहा था। तो उसकी जो आवाज़ है वो चूहों को ऐसी लग रही थी कि वो हमें बड़े ही प्यार से बुला रहा है। तो सारे चूहे वहाँ पर दौड़ते हुए चले गए और सीधे जब उनको तभी होश आया जब वो नदी के अंदर डूब गए थे। अब इसी एक्ट टू का सीन टू है, पर्दे बंद होने के बाद जब फिर से खुलते हैं तो क्या नज़र आता है? The people of Hamelin rejoice and dance on the street. जो हैमलिन के लोग हैं वो बहुत ही मस्ती कर रहे हैं और डांस कर रहे हैं गलियों में। The mayor gives instructions to his people and he ignores the Pied Piper. जो Pied Piper, जो मेयर है वो अपने लोगों को इंस्ट्रक्शंस देता है, निर्देश देता है कि अब तुम्हें क्या करना है, और वो Pied Piper को पूरी तरह से इग्नोर करता है, मतलब उसको छोड़ देता है, उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता है। नरेटर कहते हैं the people of Hamelin cried and rejoiced. जो पीपल हैमलिन के जो लोग थे वो चिल्ला रहे हैं और बहुत ही खुश है। रीजॉइस यानी बहुत खुश होना। They rang bells, they danced, they sang at the top of their voice, है ना। वो उन्होंने घंटियाँ बजाई, उन्होंने डांस किया और उन्होंने गीत गाया अपनी सबसे ऊंची आवाज़ में, क्योंकि वो लोग बहुत खुश थे। मेयर अब कहता है go and get long poles, जाओ और लंबे लंबे खंबे लेके आओ। Poke out the nest, block up the holes, जो घर बने हुए हैं चूहों के उनको बाहर खींच के लाओ और उन छेदों को बंद कर दो। Consult the carpenters and builders and leave not a trace of the rat. जो खाती होते हैं, लकड़ी का काम करने वाले सुथार होते हैं उनको, और जो बिल्डिंग बनाने वाले होते हैं उनसे बात करो, कंसल्ट करो, उनसे डिस्कस करो और एक भी ट्रेस, नामो निशान मत छोड़ो चूहों का अब इस शहर में। Pied Piper, first can I have my thousand guilders please. अब बीच में Pied Piper बोलता है कि क्या पहले मैं अपने थाउजेंड गिल्डर्स ले सकता हूँ कृपया। तो मेयर लुकिंग अपैल्ड, अब मेयर उसकी तरफ चकित होके देखता है, थाउजेंड गिल्डर्स, हजार गिल्डर्स। फिर mayor laughing as though it was a joke, ऐसे हंस रहा था जैसे कि कोई ये जोक कर दिया उसने हजार गिल्डर्स का। To pay such a sum to a wandering fellow, कि आ, क्या हमें वांडरिंग मीन्स इधर उधर वांडर करना, घूमना, एक ऐसे इधर उधर घूमने वाले, फालतू में घूमने वाले व्यक्ति को इतना सारा पे करना पड़ेगा। With gypsy coat of red and yellow, जिसने कि एक जिप्सी कोट पहन रखा है। जिप्सी कोट मीन्स एक जो ट्रेवलर्स का जो होता है, कैरवन्स होते हैं ना, बंजारे लोग जो इधर उधर घूमते रहते हैं, उन लोगों में जो कोट पहना जाता था उससे जिप्सी बोला जाता था। तो वो कह रहा है एक लाल पीला जिप्सी कोट पहनने वाले ऐसे आदमी को, इधर उधर घूमने वाले को इतना सारा पेमेंट।
We saw the rats drown, our business is down, there is no way the dead can come back to life. अब देखो, हमने चूहों को डूबते हुए देखा था, हमारा काम अब ख़त्म हो चुका है और हमारे पास अब अब और अब कोई रास्ता नहीं है कि मरे हुए कोई वापस आ सकें, फिर से जीवित हो सकें। मेयर स्कॉफिंग, तो इसलिए मेयर ने उसका उपहास उड़ाते हुए कहा, the thousand guilders was a joke, we are all quite broke. देखो ये थाउजेंड गिल्डर्स जो है वो केवल एक मजाक था और हम लोग काफ़ी, क्वाइट मीन्स काफ़ी एंड ब्रोक, हम लोग काफ़ी टूटे हुए हैं, मीन्स हम लोग तो पहले ही बहुत नुकसान हो चुका है हमारा। Our losses have made us thrifty, और हमारे नुकसानों ने हमको मितव्ययी बना दिया है, हम ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकते हैं। So instead of a thousand we offer you fifty, तो इसलिए हज़ार की जगह मैं तुम्हें केवल पचास गिल्डर्स देने का ऑफर देता हूँ। अब पहले तो बोला था थाउजेंड क्यों, फिफ्टी थाउजेंड दूंगा, और अब जब काम हो गया तो बोल रहा है कि पचास ही ले लो। Pied Piper angry, Pied Piper गुस्सा होते हुए बोलता है, everyone is grateful, pay me what's mine, I will not discount a single piece of silver. Pied Piper ने कहा कि देखो हर कोई मेरा आभारी है और जो मेरा है वो तुम्हें मुझे पे कर देना चाहिए, मुझे दे देना चाहिए, मैं कोई छूट नहीं दूंगा तुम्हें, एक सिंगल एक चांदी के एक टुकड़े की भी, यानी एक भी पैसे की मैं तुम्हें छूट नहीं दूंगा। If you don't give me what's mine I will be forced to play a different tune. अगर जो मेरा है वो तुम मुझे नहीं दोगे तो मैं मजबूर हो जाऊंगा एक अलग ही धुन बजाने के लिए। अब मेयर हंसते हुए बोलता है, you threaten us fellow, साथी क्या तुम हमें धमकी दे रहे हो? वेल do your worst, जाओ और जो बुरे से बुरा तुम कर सकते हो कर लो। Blow your pipe till you burst, तब तक अपना पाइप बजाओ जब तक तुम फट नहीं जाते हो, जब तक तुम थक के और फट नहीं जाते हो। अब अगला एक्ट शुरू होता है। ये सब एक्ट हुआ मेयर के साथ। नेक्स्ट एक्ट कैसे शुरू होता है? Light falls on the narrator. Stage के ऊपर लाइट जो है नरेटर पे पड़ती है और नरेटर बोलते हैं, once again the Pied Piper stepped into the street. अब एक बार फिर से Pied Piper जो है वो गली के अंदर कदम रखता है, laying his long pipe and touching his teeth. अपने पाइप को पकड़े हुए और अपने दांतों से उसको टच करते हुए, he blew three notes, he danced and he skipped. उसने तीन धुन बजाई और वो उसने डांस किया, वो कूद फांद करने लगा। The children now out of their rat costumes are seen rustling. अब जो है हम देख सकते हैं बच्चों को, जो कि अब उनकी रेट्स की कॉस्ट्यूम में नहीं है, वो नाटक तो पहले हो गया ना, अब सच में जो बच्चे हैं वो सरसरा रहे हैं। रसलिंग मीन्स सरसराहट, यानी कि अब हमें बच्चे हिलते डुलते भागते हुए दिखाई दे रहे हैं। Hopping, dancing and skipping behind the Pied Piper.
कूदते हुए, डांस करते हुए, उछल कूद करते हुए बच्चे Pied Piper के पीछे हमें दिखाई देते हैं। Narrator, the Pied Piper played such sweet soft notes, notes that forced the children out of their homes and kindergarten. अब Pied Piper ने एक इतनी अच्छी सॉफ्ट सी, है ना, एक कोमल सी, बहुत ही मीठी सी धुन बजाई, ऐसी धुन जिसने कि बच्चों को मजबूर कर दिया अपने घरों और किंडरगार्टन, किंडरगार्टन बोलते हैं बाल विहार, बच्चों के खेलने कूदने की जो जगह होती है उसे कहते हैं। तो वहाँ से बच्चों ने मजबूर हो गए वो पीछे, उसके पीछे आने के लिए। Boys and girls run out smiling, flashing their smiles, skipping and laughing. लड़के और लड़कियां सब बाहर की ओर भागने लगे, मुस्कुराते हुए, अपनी स्माइल्स फ्लैश करते हुए, चमकाते हुए और कूदते और हंसते हुए। नरेटर बोलते हैं, like fowls in a farm when grain is scattered came the little boys and girls with rosy cheeks and curls. जैसे कि मुर्गियां फार्म में कैसे बाहर आती हैं, जब ग्रेन जो है वो छितराया जाता है, स्कैटर्ड फैलाया जाता है, उनके लिए जब दाना डाला जाता है तो मुर्गियां कैसे अपने बाहर आ जाती हैं फार्म में वो खाने के लिए, बस वैसे ही वो जो छोटे छोटे लड़के लड़कियां थे वो अपने पिंक पिंक से गालों और कर्ली बालों के साथ बाहर आ रहे थे। Now act three, ये हुआ कि आ, वो जो थे सारे बच्चे उसके पीछे चले गए। अब तीसरा एक्ट फिर से देखो क्या होता है यहाँ पर। The mayor and the council stand frozen, they are unable to move, they watch their children led by the Pied Piper. जो मेयर है और जो काउंसिल के सारे मेंबर हैं वो पूरे फ्रोजन, मतलब एक जगह जमे हुए खड़े हैं, वो अपनी जगह से हिल ही नहीं पा रहे हैं, वो केवल देख रहे हैं अपने बच्चों को Pied Piper के पीछे जाते हुए। नरेटर कहते हैं the mayor felt dumb and so did the council. Mayor जो है वो गूंगा हो गया था और ऐसा ही पूरी काउंसिल के साथ हुआ था। दे वर फ्रोजन स्टिफ, वो अपनी जगह पर जम गए थे। They were unable to move a step और क्राई टू their children. वो बिल्कुल भी एबल नहीं थे, समर्थ नहीं थे एक भी कदम चलने में और अपने बच्चों को के ऊपर चिल्लाने में, उनको चिल्लाकर वापस बुलाने में। All they could do was follow them with their eyes. जो सब कुछ वो कर सकते थे बस वो इतना ही कर सकते थे कि अपनी आंखों से अपने बच्चों को जाते हुए देख सकते थे। अब mayor struggling to talk out of the corner of his mouth, अपने इतना सा बोल रहा था लेकिन उसके लिए भी उसको संघर्ष करना पड़ रहा था अपने माउथ के कॉर्नर से, मतलब वो अपने मुंह को भी पूरा हिला के ऐसे क्लियर बोल नहीं पा रहा था, हल्का सा अपने माउथ को मूव करके वो बोल पाया। They are turning to the river, वो नदी की तरफ जा रहे हैं। Corporation member alarmed, what will happen to our sons and daughters. Corporation का जो मेंबर था वो चिंतित स्वर में बोला कि हमारे बच्चों, बेटे बेटियों का क्या होगा। Narrator, the Pied Piper turned leading the children to Koppelberg hill. At once the townsfolk were relieved. अब Pied Piper लेकिन मुड़ गया नदी की ओर जाते जाते और वो सारे बच्चों को एक पहाड़ की तरफ ले चला, कॉपलबर्ग पहाड़ की तरफ। और एक बार तो इससे क्या हुआ कि शहर वाले लोगों को थोड़ी राहत महसूस हुई।
राहत क्यों महसूस हुई? Townsfolk looking elated. Townsfolk लोग जो है वो काफ़ी उत्तेजित दिख रहे थे और उन्होंने क्या बोला, he can't cross the mighty hill. वो जो माइटी मतलब इतना स्ट्रॉन्ग सा एक लंबा चौड़ा सा पहाड़ दिख रहा है वो उसको क्रॉस नहीं कर पाएगा। His pipe will drop, the children will stop. उसका जो पाइप है, जो बांसुरी वो बजा रहा है, जिसकी धुन के पीछे पीछे बच्चे चले जा रहे हैं, वो गिर जाएगा और जो हमारे बच्चे हैं वो रुक जाएंगे। धुन बंद होते ही बच्चे रुक जाते हैं ना, तो ऐसा सोचकर उन्हें थोड़ी सी राहत आई थी। Narrator, but when they reach the mountain side a wondrous portal opened wide. लेकिन जब वो बच्चे और Pied Piper उस पहाड़ की तरफ पहुंचे तो एक आश्चर्यजनक चमत्कारी रूप से एक पोर्टल, एक प्रवेश द्वार पूरा चौड़ा खुल गया अच्छे से। As if a part of the hill were suddenly hollowed. ऐसा लग रहा था जैसे कोई एक पहाड़ का जो हिस्सा है वो पूरा अचानक से खोखला हो गया है। The Pied Piper marched in and the children followed. और जब वो खुला इस तरह से प्रवेश द्वार किसी जगह का, तो Pied Piper चलता हुआ अंदर बढ़ गया और बच्चों ने भी उसको फॉलो किया। All except a lame child entered. एक लंगड़े बच्चे को छोड़कर सारे के सारे बच्चे अंदर एंटर कर गए। Lame child limping slowly and sadly. अब जो लंगड़ा बच्चा था वो धीरे से लंगड़ाते हुए और दुखी स्वर में बोला, it's dull in our town, all my friends are gone. हमारे जो कस्बा है, जो शहर है, उसमें पूरी उदासी छा गई है, मेरे सारे फ्रेंड्स चले गए हैं। I saw the sights that they saw. मैंने वो नज़ारा देखा जो वो देख रहे थे। The joyous land where waters gushed and fruits tree, fruit trees grew. वो एक जॉयस लैंड थी, एक बहुत ही uh, खुश आह्लादित सी ज़मीन थी, वहाँ पर मतलब अच्छा था सब कुछ, जहाँ पर कि पानी बह रहा था और वहाँ पर पेड़ों के जो फलों के पेड़ हैं वो उग रहे थे। Everything was strange and new. सब कुछ एकदम नया सा और अजनबी सा लग रहा था। The sparrows were brighter than peacocks. जो चिड़ियाँ थी वो तो मोर से भी ज़्यादा ब्राइट थी, अच्छी चमक रहे थे उसके रंग। Their dogs outran our deer. वहाँ के जो कुत्ते थे वो हमारे हिरणों से भी ज़्यादा भाग रहे थे, तेज़ भाग रहे थे। Their honey bees had lost their sting. वहाँ की जो मधुमक्खियाँ थी उन्होंने अपने डंक को खो दिया था। And their horses were born with eagle's wings. उनके जो घोड़े थे वो ईगल के जो बाज पक्षी होता है वैसे पंखों के साथ पैदा हो रहे थे। I was left outside all alone. I couldn't enter the promised land. I had to go back home. मैं जो है अकेला बाहर रह गया था और मैं उस प्रॉमिस्ड लैंड, उस एक अच्छी सी मुझे आशाजनक सी वो लैंड लग रही थी, बहुत ही अच्छी सी ज़मीन लग रही थी, जगह लग रही थी और मुझे फिर से वापस लौट के घर आना पड़ा।
नरेटर बोल रहे हैं, Hamelin having suffered a great tragedy, having lost all its children. Hamelin जो है एक बहुत ही खतरनाक, बहुत बड़ी जो है दुखांतिका से गुजर रहा था और उसने अपने सारे बच्चे खो दिए थे। Tried to pay the Pied Piper but he was nowhere to be found. और अब उन्होंने Pied Piper को पे करने की कोशिश भी करी कि भाई उसको बुला के हम पे कर देंगे, हमारे बच्चे ले लें, लेकिन वो कहीं पर भी उसे ढूंढा नहीं जा सका, वो उसे ढूंढ ही नहीं पाए। अब नरेटर लास्ट में क्या बोल रहे हैं, देखिए ये मॉरल जो है स्टार्टिंग में कहा था कि हमें स्टोरी से मॉरल मिलता है। तो एक चीज़ और मैं आपको कहना चाहूँगी कि इसी तरह के और भी चैप्टर्स मैंने अपलोड करे हैं। ये लास्ट Chapter था मेरा explanation का, क्लास फिफ्थ का, तो सारे चैप्टर्स मैं अपलोड कर चुकी हूँ। केवल और यही नहीं, केवल explanation ही नहीं, बल्कि इस तरह से मैंने क्वेश्चन आंसर्स भी सभी चैप्टर्स के अपलोड किए हैं। तो अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगे भी ऐसे वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी playlist का लिंक मिल जाएगा, जिसमें फिफ्थ क्लास की पूरी playlist और पूरी English की बुक की उसमें सोल्यूशन और explanation दिए हुए, तो आप उस लिंक पर ज़रूर जाएं और अपने वीडियोस देखें और अपने एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी करें और आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। तो लास्ट में नरेटर क्या बोल रहे हैं, so before I go let me leave you with words of wisdom. अब मैं इससे पहले कि मैं यहाँ से जाऊँ, मैं आपको कुछ समझदारी भरे शब्द कहना चाहता हूँ। Whether they pipe us free of rats or mice, चाहे वो हमें चूहों और जो एक दूसरी तरह के चूहे होते हैं उनसे हमें छुटकारा दिलाएं और provide us with a service, या हमारी कोई भी उन्होंने सेवा हमें दी हो। If we have given them our word, अगर हमने उनसे वादा किया है, we must keep our promise, तो हमें अपना वादा ज़रूर निभाना चाहिए। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि जो वादा हमने किया हो, काम होने के बाद हमें उसे भूल नहीं जाना चाहिए। Thank you so much for watching.